प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं शुभम कुमार और आप देख रहे हैं SPPI Online, जहां उपलब्ध है दसवीं बोर्ड परीक्षा को ध्यान में रखकर तैयार की गई सभी विषयों की वीडियो क्लासेस। अगर आपको किसी भी विषय की वीडियो ढूंढने में परेशानी होती है तो आप प्लेलिस्ट में जाएं, जहां आपको हर एक विषय के वीडियो समूह अलग-अलग मिल जाएंगे। फिलहाल आने वाली वीडियो क्लासेस की जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन के बटन को दबाना नहीं भूलिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लासेस।
आज हम लोग अर्थव्यवस्था के दूसरे अध्याय जिसका नाम है राज्य एवं राष्ट्र की आय की वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को देखेंगे। तो पहला प्रश्न है, किस अर्थशास्त्री ने गरीबी कुचक्र को परिभाषित करते हुए बताया कि गरीबी गरीबी को जन्म देती है? ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है Ragnar Nurkse, professor Pigou, professor Marshall, professor Fisher. तो इसका जो सही जवाब है ये है रैगनर नक्स। रैगनर नक्स ने कहा था कि गरीबी ही गरीबी को जन्म देता है। ये इस तरह से है कि गरीब आदमी के पास बचत कम होता है पैसों का, है ना, उसके सारे पैसे जो हैं खपत हो जाते हैं उपभोग में, यानी कि उपभोग की वस्तु खरीदने में, जो आवश्यक वस्तु हमारे रोटी, कपड़ा और मकान। तो उसके पास पैसे की बचत कम होती है और पैसे की बचत कम होती है तो वो इन्वेस्ट, वो पैसा इन्वेस्ट कम, आ, कम कर पाता है और इन्वेस्ट कम करेगा तो फिर उसके पास पैसे कम आएंगे। तो इस तरह से देखा जाता है कि जो गरीब व्यक्ति है वो हमेशा गरीब ही रह जाता है। तो इसीलिए कहा रैगनर नक्स ने कि गरीबी ही गरीबी को जन्म देती है। दूसरा प्रश्न देखते हैं, किस अर्थशास्त्री के अनुसार राष्ट्रीय आय को उपभोक्ता वस्तुओं तथा विनियोग वस्तुओं पर किए गए कुल व्यय के योग के रूप में व्यक्त किया जाता है? ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है Ragnar Nurkse, professor Keynes, professor Marshall, professor Fisher. सही आंसर है ये जो अर्थशास्त्री थे प्रोफेसर केन्स ने कहा था। प्रोफेसर केन्स ने कहा था कि राष्ट्रीय आय जो होता है ना वो उपभोक्ता वस्तु और विनियोग वस्तु पर जितना भी पैसा खर्च होता है उसके योग के रूप में व्यक्त किया जाता है। ठीक है, तीसरा प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न है राष्ट्रीय आय के अंतर्गत शामिल है। ऑप्शन देख लेते हैं, वस्तुओं का मूल्य, सेवाओं का मूल्य, दोनों इनमें से कोई नहीं। तो हम सभी जानते हैं, अभी अभी पढ़े कि राष्ट्रीय आय जो होता है ना उसमें वस्तु पूरे देश के अंदर जितने भी एक साल में वस्तु उत्पादन हुआ और जितने भी सेवा उत्पादन हुआ, इन दोनों का जो मौद्रिक मूल्य होता है यही होता है राष्ट्रीय आय। तो ये इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, दोनों हो जाएगा। ओके, चौथा प्रश्न है, भारत में सांख्यिकी विभाग के अंतर्गत कौन सा संगठन राष्ट्रीय आय के आकलन के लिए उत्तरदायी है? ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है सी एस ओ यानी कि central survey office, full form पूछा जाता है इसलिए फुल फॉर्म याद रखना जरूरी है। ऑप्शन बी है N S S O, national sample survey office, इसका फुल फॉर्म है। तीसरा ऑप्शन है योजना आयोग और चौथा है नीति आयोग। इसका जो सही जवाब है ना ये है सी एस ओ यानी कि जो राष्ट्रीय आय है हमारा, इसका कोई ना कोई तो अनुमान लगाता होगा, है ना। कौन लगाता है? तो सी एस ओ लगाता है, ये आपको ध्यान रखना है।
पांचवा प्रश्न है, कुल उत्पादन एवं उत्पादन में किए गए खर्च के अंतर को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, शुद्ध राष्ट्रीय आय, सकल राष्ट्र घरेलू उत्पाद, प्रति व्यक्ति आय, कुल घरेलू उत्पाद। तो कुल उत्पादन, ठीक है, जितना हुआ उसमें से उत्पादन में किया गया खर्च अगर हम घटा देंगे तो उसको हम लोग कहते हैं शुद्ध राष्ट्रीय आय, यानी कि ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। ऑप्शन प्रश्न छठा है, राष्ट्रीय आय की गणना केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ का सहयोग कौन सा संगठन करती है? तो हम सभी जान चुके हैं पहले ऊपर के प्रश्न में कि राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है? सीएसओ करता है करता है। सीएसओ का फुल फॉर्म क्या होता है? सेंट्रल स्टैटिक ऑफिस, है ना। लेकिन इसका सहयोग कौन सी इकाई करती है? तो सहयोग करता है, ऑप्शन देख लेते हैं पहले, एनएसएसओ, योजना आयोग, नीति आयोग, इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही जवाब है ये है NSSO, national sample survey office. तो ये जो है सीएसओ को सहयोग करती है क्या बनाने में? राष्ट्रीय आय बनाने में। सातवां प्रश्न है, तीसा के भयानक आर्थिक मंदी कब हुआ था? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ तैंतीस, यानी कालक्रम देखना है, उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ इक्यावन, डी है इनमें से कोई नहीं। सही ऑप्शन क्या है? उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ तैंतीस के काल में जो है तीसा में, तीसा की भयानक आर्थिक मंदी हुआ था, है ना, और इसका व्यापक प्रभाव पूरे विश्व पर पड़ा था। आठवां प्रश्न है, दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान कब लगाया था? अठारह सौ अड़सठ में, अठारह सौ सड़सठ में, अठारह सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ अड़सठ में। सही जवाब है अठारह सौ अड़सठ में। यहाँ पे कंफ्यूजन से बचना है, उन्नीस सौ अड़सठ नहीं होगा, स्वतंत्रता से पहले लगाया था, तो जब भी होगा अठारह सौ अड़सठ होगा। अगर आपको कहीं पे अठारह सौ अड़सठ और उन्नीस सौ अड़सठ में कंफ्यूजन हो जाए तो आप याद रखिएगा जो पहली बार राष्ट्रीय आय का अनुमान लगा था वो हमारी आज़ादी से पहले लगा था, तो उन्नीस सौ अड़सठ तो आज़ादी के बाद हो जाएगा, तो अठारह सौ अड़सठ ही होगा। ठीक है, नौवां प्रश्न है, Poverty and un British rule in India नामक पुस्तक किसने लिखा था? ऑप्शन ए है दादा भाई नौरोजी, बी है मनमोहन सिंह, डी है सी है जवाहरलाल नेहरू और डी है महात्मा गांधी। तो poverty and un British rule in India जो पुस्तक था ये लिखे थे दादा भाई नौरोजी, इसका सही जवाब है। आज का दसवां प्रश्न है, उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में किसकी अध्यक्षता में राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया था? तो ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है पहला doctor V K R V Rao, दूसरा है प्रोफेसर पी पी महान महालनोबिस, सी तीसरा है दादा भाई नौरोजी और डी है इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही जवाब है ये है प्रोफेसर पी पी महालनोबिस। तो इन्होंने इनके अध्यक्षता में राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया था उन्नीस सौ उनचास में। ये क्यों किया गया था? क्योंकि स्वतंत्र भारत में पहली बार राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाने के लिए, आंकड़े जारी करने के लिए ये समिति का गठन किया गया था, जिसके अध्यक्ष थे कौन? पी पी महालनोबिस। और इन्होंने पहली बार उन्नीस सौ बावन में इसकी रिपोर्ट जारी किया था और जिसमें देश की राष्ट्रीय आय आठ हज़ार छः सौ पचास जो है कहा गया था, छः सौ पचास रुपया बताया गया था। ठीक है, ग्यारहवां प्रश्न देखते हैं। ग्यारहवां प्रश्न है, राष्ट्रीय आय की गणना की विधि है। तो ऑप्शन है ए उत्पादन गणना विधि, बी है मूल्य योग विधि, सी है व्यावसायिक गणना विधि और डी है सभी। तो इसका जो सही जवाब होगा ना, ये होगा सभी, क्योंकि ये जो राष्ट्रीय आय की गणना हम लोग करते हैं, ये ये जो तीनों विधियां हैं ना, इन तीनों विधि से किया जाता है। उत्पादन गणना विधि, तो उत्पादन गणना विधि में क्या होता है कि जितने भी प्रोडक्ट उत्पादन होते हैं ना पूरे देश में एक साल में, उसके जो है वैल्यू काउंट कर लिया जाता है, क्योंकि जो भी उत्पादन हुआ है लोग खरीदेगा, है ना, और लोगों लोग तभी खरीदेगा जब लोगों की इनकम होगी। तो ये काउंट कर लिया जाता है कि जितना अब वस्तु उपजा उत्पादन हुआ वो उसके जो सारे मूल्य हैं, मतलब वो लोगों के खरीदने के लिए बने हैं, तो उसके सभी मूल्य की गणना कर लेंगे तो राष्ट्रीय आय हो जाएगा। दूसरा है मूल्य योग विधि। तो कभी-कभी क्या होता है, जो प्रोडक्ट बनता है ना, तो उसका मूल्य वैल्यू कुछ और होता है, लेकिन व्यावसायिक कारणों से या कोई मानवीय कारणों से क्या होता है, कभी-कभी अचानक से वो चीज़ महंगा हो जाता है, है ना। तो इस आधार पर, क्योंकि महंगा हो जाएगा तो जो आदमी खरीदेगा वो रेट उस रेट पे खरीदेगा, तो उनका इनकम वो उस रेट के हिसाब से जोड़ा जाएगा। इसीलिए यहाँ पे जो उस हिसाब से जब काउंटिंग किया जाता है राष्ट्रीय आय की, तो ये होता है मूल्य योग विधि। और तीसरा है व्यावसायिक गणना विधि। तो व्यावसायिक गणना विधि में व्यावसायिक आधार पर की गई जो गणना होती है उसे व्यावसायिक गणना विधि कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन डी आंसर, यानी कि तीनों विधि के द्वारा राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है, इसीलिए इसका डी आंसर सही होगा। बारहवां प्रश्न है, जिस देश के राष्ट्रीय आय अधिक होती है वह देश कहलाता है। पिछड़ा, विकसित, विकासशील कोई नहीं। तो जिस देश की राष्ट्रीय जितना अधिक होगा वो देश उतना अधिक विकसित कहलाएगा। ठीक है, ये तो सभी जानते हैं, मतलब जिसके पास ज़्यादा पैसा रहेगा वो उतना डेवलप होगा, है ना। तेरहवां प्रश्न है, उन्नीस सौ अड़सठ में चर्चित उद्योगपति दादा भाई नौरोजी के अनुमानित आंकड़ों के अनुसार भारत की प्रति व्यक्ति आय कितनी थी? दस रुपये, पंद्रह रुपये, बीस रुपये, पच्चीस रुपये। तो क्या होता है, देखो प्रति व्यक्ति आय क्या होता है, जब राष्ट्रीय आय में देश के कुल जनसंख्या से हम भाग दे देते हैं तो जो डाटा निकलता है हमारा वही प्रति व्यक्ति आय है। जैसे कि आपके परिवार का इनकम एक हज़ार रुपये है और आपके परिवार में पाँच लोग रहते हैं तो पाँच से भाग दे दीजिए, है ना, तो कितना हो जाएगा दो सौ रुपये। तो पर आदमी पर दो सौ रुपये इनकम होता है। उसी तरह से देश के प्रति व्यक्ति आय निकाला जाते हैं। और हम सभी जानते हैं कि देश में सबसे पहले राष्ट्रीय आय कौन अनुमान लगाया था, दादा भाई नौरोजी ने लगाया लगाया था, जो गुजरात के एक चर्चित उद्योगपति थे। तो ये जो है दस रुपया, बीस रुपया, पंद्रह रुपया, तो कौन सा था? तो सबसे पहले जब उन्नीस सौ अड़सठ में इन्होंने अनुमान लगाया था तो इन्होंने अनुमान लगाया था उस समय जो है प्रति व्यक्ति आय कितना होगा, बीस रुपया था, मतलब एक लोगों का इनकम केवल और केवल बीस रुपये थे। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। चौथवा प्रश्न है, उत्पादन एवं आय गणना विधि आर्थिक दृष्टिकोण से है। तो उत्पादन एवं आय गणना विधि जो है, जो हम लोग राष्ट्रीय आय को निकालने के लिए यूज करते हैं, वो आर्थिक दृष्टि से क्या है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, सहज है, वैज्ञानिक है, व्यवहारिक है या तीनों है। तो इसका सही जवाब होगा ये तीनों है, सहज भी है, वैज्ञानिक भी है, वैज्ञानिक दृष्टि भी है और व्यवहारिक दृष्टि भी है, प्रैक्टिकल भी है। पंद्रहवां क्वेश्चन देखते हैं, भारत में राष्ट्रीय आय की नियमित गणना कब से प्रारंभ हुई? तो भारत में राष्ट्रीय आय की जो नियमित गणना हुई प्रारंभ उन्नीस सौ पचास इक्यावन में, उन्नीस सौ इक्यावन बावन में, उन्नीस सौ तिरपन चौवन में, उन्नीस सौ पचपन छप्पन में। तो इसका जो सही जवाब है, क्योंकि उन्नीस सौ इक्यावन बावन में पहली बार जो है राष्ट्रीय आय की नियमित गणना शुरू हो गई, मतलब पहली बार नहीं हुई, स्वतंत्र भारत में क्या हुआ कि नियमित गणना उस बार से हर बार हर साल जो है राष्ट्रीय आय की गणना होने लगी। पहले ऐसे नहीं होता था, कभी कोई अनुमान लगा लिया, फिर पाँच साल के बाद लगाया, फिर लगाया। तो नियमित गणना का मतलब हुआ कि उस दिन से चलने लगा। तो अभी हर साल राष्ट्रीय आय की गणना होती है। आप लोग न्यूज़ सुनेंगे तो उसमें आता है कि इस बार राष्ट्रीय आय इतना रहने का अनुमान है, प्रति व्यक्ति आय इतना रहने का अनुमान है, है ना, ये पूछा भी जाता है बोर्ड में, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। सोलहवां प्रश्न है, तीसा की भयानक आर्थिक मंदी से उबारने के लिए किसने सुझाव दिया था? ऑप्शन है प्रोफेसर केन्स, बी है माल्थस, सी है अमर्त्य सेन, डी है दादा भाई नौरोजी। तो तीसा की जो भयानक आर्थिक मंदी हुई थी, इससे उबरने के लिए जो उपाय बताए थे ये थे प्रोफेसर केन्स ने बताए थे, तो ये याद रखना है। सत्रहवीं प्रश्न है, 2008-9 के अनुसार भारत की औसत प्रति व्यक्ति आय है। ये आपकी किताब में दिया था, इसीलिए 2008-9 के आंकड़े हालांकि प्रत्येक साल जारी होते हैं तो हम लोग अपडेट आंकड़ा भी देखते हैं। तो 2008-9 के अनुसार प्रति व्यक्ति आय कितना था? पच्चीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये है ना, प्रति व्यक्ति आय, ये सालाना है, ठीक है, तो एक साल का आय है। अब हम देखते हैं करंट डाटा क्या है। अठारहवां प्रश्न है, वित्त वर्ष उन्नीस बीस में प्रत्येक व्यक्ति मासिक है। वित्त वर्ष आप सभी जानते हैं, पिछले चैप्टर में हमने मेंशन कर दिया था कि वित्त वर्ष की शुरुआत कब से कब तक हुई थी। तो आपने अगर उस वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है प्लेलिस्ट का, वहाँ से आप पहला अध्याय का ऑब्जेक्टिव देख लेंगे। तो वित्त वर्ष उन्नीस बीस में प्रति व्यक्ति मासिक है, यहाँ पे देखिए वार्षिक आय की बात नहीं कर रहे हैं, मासिक आय कितना है। तो यहाँ पे मासिक आय जो है, जो अभी का डाटा है वो अनुमान है ग्यारह हज़ार दो सौ चौवन रहने का, मतलब एक व्यक्ति का आय भारत में अभी मंथली ग्यारह हज़ार दो सौ चौवन रुपया होगा प्रति व्यक्ति आय, ठीक है। तो अभी भारत का एक व्यक्ति का प्रति व्यक्ति है मंथली इतना है, और वार्षिक निकालना हो तो आप उसको बारह से गुना करके निकाल सकते हैं। थोड़ा सा मैथमेटिक्स तो करना ही पड़ेगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? बिहार, पंजाब, हरियाणा, गोवा। देखिए जिस राज्य की प्रति व्यक्ति आय जितना अधिक होता है वो राज्य उतना अधिक डेवलप होता है। तो यहाँ पे देखेंगे आप, ये जो गोवा है ना, इसकी प्रति व्यक्ति आय बहुत ही अधिक है, है ना। गोवा की प्रति व्यक्ति हर साल ज़्यादा रहता है इसका, तो गोवा की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है। और अगर केंद्र शासित प्रदेश में बात करेंगे तो दिल्ली की सबसे ज़्यादा अधिक है, तो याद रखेंगे दोनों।
बीसवां प्रश्न है, बिहार के किस जिले का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार में किस जिले का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है पटना, गया, शिवहर, नालंदा। ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर है, यानी कि पटना के प्रति व्यक्ति आय बिहार में सबसे ज़्यादा है। इक्कीसवां प्रश्न देखते हैं, बिहार के किस जिले में प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है? पटना, गया, शिवहर, नालंदा, तो कहाँ है? तो इसका जो सही जवाब है वो है शिवहर, यानी कि शिवहर एक ऐसा जिला है जहाँ पे प्रति व्यक्ति आय बिहार में भी सबसे कम है। और बाईसवां प्रश्न यानी कि आज का अंतिम प्रश्न देखते हैं, वो है भारत में सबसे कम प्रति व्यक्ति आय वाला राज्य कौन सा है? अभी तो हम बिहार के जिले की बात कर रहे थे और राज्य देखेंगे तो बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, मणिपुर। तो आपको आश्चर्य होगा कि भारत में सबसे कम प्रति व्यक्ति आय वाला जो है राज्य है हमारा बिहार। बिहार सबसे कम प्रति व्यक्ति आय वाला राज्य है। तो इस तरह से हमने आज 22 क्वेश्चन देखे दूसरे अध्याय में, और इसके पीडीएफ को आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी तरह से अगले चैप्टर के वीडियो आते रहेंगे, उसको देखने के लिए। और वीडियो को अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए और हाँ, दोस्तों के बीच शेयर भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि विद्या बांटने से बढ़ता है। तब तक के लिए हम चलते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।